नमस्कार। 25 तारीख आपकी ज़िंदगी में एक और बड़ा दिन होगा। आप लोगों को करीब PRT की 11,000 वैकेंसीज और टीजीटी की करीब 15,000 वैकेंसीज में भाग लेने का मौका मिलेगा। बशर्त एक ही रहेगी कि आपका CTET क्वालिफाई हो। दोस्तों दोस्तों आप सभी जानते हैं Jharkhand में हाल ही में 11,000 और 15,000 वैकेंसी PRT और टीजीटी के लिए निकाली गई हैं, लेकिन इन वैकेंसीज की सबसे बड़ी समस्या ये है कि इनमें CTET को अभी तक अलाउ नहीं किया गया है। लेकिन इसी के लिए हमारी जो बातचीत है वो हुई सूरज मंडल जी से। सूरज मंडल जो है वो CTET जो छात्र संघ है उनके अध्यक्ष हैं Jharkhand के, और उन्होंने मुझे बताया कि 25 तारीख को कोर्ट में सुनवाई है। कोर्ट ने हाल ही में ऐसे बहुत सारे केसेस पहले भी क्लब हुए हैं जिनमें इस बात की लगातार चर्चा की जा रही थी, लगातार ये डिमांड की जा रही थी छात्रों के द्वारा कि हमारा जे टेट यानी झारखंड टेट का पेपर हो, क्योंकि पिछले छः साल से सरकार झारखंड टेट का पेपर कराने में नाकामयाब रही। अब अगर सरकार झारखंड टेट ही नहीं कराएगी तो एनसीटीई के मुताबिक साल में एक बार टीईटी परीक्षा कराना अनिवार्य है, और अन्यथा जो डीएलएड या बीएड किए हुए छात्र होते हैं जो बाद में ये पेपर देते हैं और जिनके बाद में ये पेपर अगर नहीं होता तो वो सभी छात्र इस भर्ती से वंचित रह जाते हैं। साथ ही वंचित रह जाते हैं कुछ छात्र जो कि बाहरी राज्यों से आना चाहते हैं और जिनका CTET क्वालिफाई होता है, लेकिन बाहर के राज्यों के छात्र के लिए कोई रोक नहीं है। अगर रोक नहीं है तो फिर कैसे उन्हें रोकें? तो इसका मतलब है जो पुराने झारखंड टेट, चाहे वो बाहर के राज्य के छात्र ने पास किया हो, चाहे आपके राज्य के छात्र ने पास किया हो, आप अलाउ होते हैं। लेकिन अगर आप जे टेट ही ना कराओ तो इसका मतलब आप कम से कम छात्रों को अलाउ कर रहे हैं। और इसके लिए माननीय हाईकोर्ट में यह जो मामला है वो पेंडिंग है और बहुत जल्द ये मामला निपट जाएगा। 25 तारीख को सुनवाई है। चूँकि अब भर्ती भी निकल चुकी है, फॉर्म भी निकलने वाले हैं अगस्त से, तो इस बात को ध्यान में रखते हुए दोस्तों हाईकोर्ट इस फैसले को जल्दी करने की कोशिश करेगा। चूँकि एनसीटीई की गाइडलाइन है और जितनी भी हमारी ये भर्तियां होती हैं, चाहे वो शैक्षिक भर्तियां कोई भी भर्ती हो, उसमें एनसीटीई की ही गाइडलाइन होना अति आवश्यक है। अगर आप बात करें हरियाणा में, हरियाणा जो है कभी भी CTET को अलाउ नहीं करता है, बीच में किया भी था लेकिन अपना जो नोटिफिकेशन है वो वापस ले लिया। लेकिन उसके पीछे जो वजह थी वो यही थी कि हरियाणा टेट हर बार नवंबर साल में एक बार जरूर होता है। साथियों, अगर कोई भी सरकार जैसे कि उत्तर प्रदेश सरकार अभी फिलहाल CTET यूपी टेट नहीं कंडक्ट करा रही है, तो यूपी की सरकार भी जब एसटेट का एग्जामिनेशन होगा, जब स्टेट टेट का एग्जामिनेशन होगा जिसमें भर्ती निकलेगी, उसमें CTET को मान्यता देगी। दोस्तों ये कानून कहता है।
तो 25 तारीख की सुनवाई आपके लिए बहुत बड़ा दिन है। 25 तारीख को जो भी अपडेट होगी मैं इस चैनल पर आप लोगों के साथ जरूर साझा करूंगा और कोशिश करूंगा छात्र संघ अध्यक्ष जो सूरज मंडल जी जो आपके लिए लगातार लड़ाई कर रहे हैं या पूरा छात्र संघ है, उनसे भी आपकी वार्तालाप कराऊं, उनसे भी आप लोगों को मिलवाऊं और उनकी क्या इस पर जो है बातचीत है वो भी मैं आप लोगों को जरूर सुनवाऊंगा। लेकिन ये बात तो तय हो चुकी है दोस्तों कि PRT और टीजीटी में 11,000 और 15,000 छात्र जो हैं उनको मौका मिलने वाला है, इतनी वैकेंसीज हैं। और 11,000 वैकेंसी जब केवीएस की आप बात करते हैं तो जो सैलरी पैकेज है यहाँ पर वो एक परमानेंट टीचर के बराबर है, केंद्र सरकार के टीचर के लगभग बराबर है। तो क्यों ना इस भर्ती में भी अपना हाथ आजमाया जाए, क्योंकि साथियों एक चीज़ हमेशा याद रखना ज़िंदगी में, मौके बार बार नहीं आते। अभी चुनावी रण है, फिर अगले 3-4 साल तक मौके कम हो जाएंगे। यहाँ पर जो भी जिस भी जगह भी जहाँ पर भी आपको नौकरी मिल जाए वहाँ पर ट्राई कीजिए, किसी भी राज्य विशेष के लिए डिमांड मत कीजिए, क्योंकि सरकारी नौकरी से बढ़कर, रोजगार से बढ़कर इस दुनिया में कुछ नहीं होता। आप लोगों के लिए मैं सपोर्ट सिस्टम हमेशा बना के रखूंगा, इसीलिए आपके लिए एक टेलीग्राम चैनल भी मैंने बनाया है, ईवीएस बाय लोकेश सर। वहां पर आप लोगों के लिए झारखंड से रिलेटेड जितना भी मटेरियल है वो सारा कुछ material free of cost provide करूंगा। सभी लोग इस चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, EVS by Lokesh sir Telegram channel में जरूर जुड़ जाइएगा। आगे की जो भी अपडेट्स होगी वहां पर कक्षाओं के लिंक्स भी आपको मिलेंगे और आगे की जो भी अपडेट होगी वो अपडेट मैं देने का लगातार काम करता रहूंगा। थोड़ा पेपर तो डिफिकल्ट बनाया है, 3 शिफ्टों में इसे बांटा गया है, 3 भागों में होगा, 3 पालियों में होगा, एकदम यूपीएससी की परीक्षा जैसा ये पेपर होने वाला है। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, जब कभी भी परीक्षा डिफिकल्ट होता है तो कट ऑफ नीचे आती है और जो बच्चे मेहनत करते हैं वो सिलेक्ट हो जाते हैं। अगर आप अपने आप को मेहनती बच्चा समझते हैं, मेहनती स्टूडेंट समझते हैं, तो निश्चित तौर पर ये भर्ती भी आपका इंतजार कर रही है और 25 तारीख को आपके लिए, सबके लिए भर्ती ओपन हो जाएगी। आज इतना ही बताना था। अगर आपके पास आपको कुछ भी कमेंट हो वो जरूर कीजिएगा। आपको क्या कहना है, क्या आप क्या चाहते हैं, आपकी क्या डिमांड है, क्या आप भी CTET वैलिडिटी चाहते हैं, भर भर के कमेंट कीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आपकी आवाज़ झारखंड के तमाम छात्रों की आवाज़, CTET पास की हर एक छात्र की आवाज़, Lokesh Bhardwaj. Thank you so much.